नमस्कार दोस्तों, कभी-कभी मुझे लगता है कि सत्ता के शीर्ष पर बैठे लोग कितने शातिर दिमाग होते हैं कि आपको जब तक एक नए मुद्दे के ट्रैप में फंसा देते हैं, और हम और आप सब लोग उस मुद्दे के ट्रैप में फंसकर उसी मुद्दे के इर्द गिर्द कई कई दिन तक, कई कई हफ्ते तक उस पर बहस करते रहते हैं और उसमें उलझे रहते हैं, और ऐसा लगता है देश के लिए अभी सबसे बड़ा मुद्दा यही है। अभी क्या हो रहा है दो तीन दिनों से, अब अचानक इंडिया का नाम जो भारत है, जो संविधान में लिखा हुआ है, इंडिया that is Bharat, हम बचपन से यही जानते हैं कि हम अपने देश को हिंदी में भारत कहते हैं, अंग्रेजी में इंडिया कहते हैं। लेकिन अब दो दिन से देश को ऐसा उलझा दिया गया इसमें, इस विवाद में, इस बहस में, कि हम आप जहां भी हैं, जैसे मैं बात कर रहा हूं यहां इतने अखबार को पढ़कर देखकर, और आप जहां भी होंगे, देश के किसी भी हिस्से में होंगे, जरूर इस पर बात कर रहे होंगे कि भारत का नाम इंडिया होना चाहिए या इंडिया हट जाना चाहिए, या हमारे देश का नाम सिर्फ भारत होना चाहिए, या हमारे देश का नाम भारत के साथ इंडिया भी है हर जगह तो इंडिया भी होना चाहिए। कैसे हुआ ये, क्यों हुआ और क्यों होता है, कभी सोचते हैं? देश के लिए तमाम जरूरी मुद्दे जब सुरसा की तरह मुंह बाए सरकार और सिस्टम और Modi जी के लिए खड़े होते हैं, तभी Modi जी एक नया शिगुफा छोड़ते हैं। अभी छह सात दिन पहले क्या हुआ, अचानक आया वन नेशन वन इलेक्शन। तीन चार दिन तक हम सब लोग उस बहस में फंसे रहे। फिर एक कमेटी आ गई, फिर उस कमेटी पर बहस होने लगी, फिर उसी बीच यह भी हुआ कि एक विशेष सत्र रख दिया गया अट्ठारह तारीख से बाईस तारीख तक। उस सत्र में क्या होना है, क्या एजेंडा है, किसी को नहीं पता। फिर लोग उसमें उलझे, बयानबाजियां विपक्ष की तरफ से, बीजेपी की तरफ से। अब बीते अड़तालीस घंटों से मुझे लगता है इस देश के करोड़ों लोग हर गली चौक चौराहे पर जहां भी हैं, सरकारी दफ्तर में, प्राइवेट कंपनी में, जहां भी काम कर रहे हैं, और बहुत सारे लाखों लोग जो विदेशों में हैं, लगातार उलझे हैं कि भारत के साथ इंडिया रहना चाहिए नाम, या इंडिया बिल्कुल सब जगह से हट जाना चाहिए, हम अपने देश को सिर्फ भारत बुलाएं। और दो पक्ष में देश की बहुत बड़ी आबादी बटी हुई है। विपक्ष लगातार कह रहा है कि आप इंडिया को मिटाना क्यों चाहते हैं, क्योंकि क्यों विपक्षी मोर्चे का नाम इंडिया है, रखा गया अभी कुछ दिन पहले। और अचानक बीजेपी के सारे नेता ऐसे बात करने लगे जैसे इंडिया नाम में कोई भारत विरोधी सुर आता है, अंग्रेजों ने दिया इंडिया नाम तो इसलिए इंडिया मिटाना है। शुरुआत वहां से हुई जहां प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंटोफindia की तरफ से जो इनविटेशन गया जी ट्वेंटी के मेहमानों को, उसमें प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा है। अब उसके बाद क्या हुआ, और इसलिए मैंने कहा क्या यह सबसे जरूरी मुद्दा है जब चार महीने बाद चुनाव है, विधानसभा चुनाव है पांच राज्यों के, आठ महीने बाद लोकसभा चुनाव है। बहुत सारे सवाल Modi सरकार के सामने हैं। महंगाई के सवाल, बेरोजगारी के सवाल, युवाओं के सवाल, महिलाओं के सवाल, गरीबी के सवाल, तमाम ऐसे सवाल जिन सवालों पर सरकार को जवाब देना चाहिए, तो सरकार ने एक जाल फेंक दिया है, एक मुद्दा फेंक दिया है और उसके बाद वो मुद्दा अब सामने इंडिया वर्सेस भारत, इसमें हम आप सब उलझ जाएं, यही Modi जी चाहते हैं। अभी बहुत कुछ होना है अगले चार महीने में और उसके बाद आठ महीने में। क्यों कह रहा हूं? इसलिए मैंने कहा कि लगता कितने शातिर दिमाग होंगे वो लोग जो हर समय ये तलाशते हैं कि कैसे जनता को नए मुद्दे में फंसा दो, ताकि जो कोर इशू है, जो जरूरी मुद्दे हैं, जो देश की जनता को प्रभावित करने वाले मुद्दे हैं, उन मुद्दों से आपका ध्यान भट-, भटक जाए और आप घर में, स्कूल में, दफ्तर में, चौक पर, चौराहे पर, चाय की दुकान में, जहां भी आप जा रहे हैं वहां बात करते हैं, यार ये बताओ हमारे देश का नाम भारत ही तो रहना चाहिए, इंडिया क्यों होना चाहिए, हट जाना चाहिए, इंडिया तो अंग्रेज दे गए। और लोग सर्वे करने लगे इस पर और जनमत संग्रह होने लगा Twitter पर, सोशल मीडिया पर। क्या ये इतना बड़ा सवाल है? क्या इतना जरूरी है? आज क्या है, आज के अखबार देखिए। अब ये कोई भी अखबार, आपके पास भी बहुत सारे अखबार आप पहुंचते होंगे, मैं बारह तेरह अखबार ले तो हर अखबार में प्रेसिडेंट ऑफ भारत पर गरमाई राजनीति, टाइम्स ऑफ इंडिया, दो दो पन्ने, तीन तीन पन्ने इंडिया और भारत की व्याख्या की गई है कि इंडिया और भारत पर संविधान सभा में कितनी बहस हुई, वो शायद आप तक वो बातें भी पहुंच रही होगी, अखबारों में भी छपा। एक एन के सिंह वरिष्ठ पत्रकार हैं, चार दशकों का उनका अनुभव है, उनके जरिए एक वीडियो मैंने किया है मेरे यूट्यूब चैनल पर, वो भी देखें सर अखबार में। अब इंडिया नाम पर महाभारत, इंडिया और भारत पर महाभारत, कोई भी अखबार, इंडिया नहीं भारत, हम भारत के लोग, ये संविधान की जो प्रस्तावना है, प्रियम्बल, हिंदी में प्रियम्बल बोलते हैं, उसमें लिखा हुआ है हिंदी में हम भारत के लोग और अंग्रेजी में है we the people of India. तो हम पीपल ऑफ इंडिया हैं अंग्रेजी में, लेकिन हिंदी में हम भारत के लोग हैं। लेकिन अब हम आप उलझ गए कि हम भारत के लोग हैं या हम इंडिया के लोग हैं। नहीं जी, इंडिया तो अंग्रेजों ने दिया और भारत नाम तो सदियों से इस देश के की रगों में रचा बसा है। बस इस विमर्श में हम फंसे हैं। इसी बीच जैसे तमाम तरह की खबरों के बीच अब जैसे खबरें कल से आने लगी अचानक कि प्रधानमंत्री Modi और उनकी सरकार कैसे अंग्रेजों की निशानियों को मिटाना चाहती है, इसलिए अगर उन्होंने अंग्रेजों के दिए नाम को हटाया तो क्या गलत है। हालांकि संविधान सभा में घंटों बहस के बाद यह तय हुआ है था कि दोनों नाम रहे और उसी में है India that is Bharat, India जो भारत है, और उसके लिए बाकायदा वोटिंग हुई थी और वोटिंग में अड़तीस के मुकाबले इक्यावन मत इंडिया that is Bharat को मिले थे और उसके बाद वो नाम रहा। उसमें किसने क्या कहा फिर मैं कहूंगा एनके सिंह का वो वीडियो देखिए। अब जैसे ये दैनिक भास्कर है, ऊपर तारीख, तारीखों पर गौर कीजिए और यह सब आपको उलझाने के लिए उलझिए, और मुझे पता है कि आप उलझ चुके होंगे। यही Modi जी चाहते हैं कि कभी आप 370 में उलझ जाइए, दो चार महीने उसी में उलझ जाइए, कभी मंदिर पर उलझ जाइए, कभी ट्रिपल तलाक पर उलझ जाइए, कभी यूसीसी अभी उस पर कुछ शिगोफा और छोड़ा जाएगा उसमें उलझ जाइए, कभी वन नेशन वन इलेक्शन पर उलझ जाइए। इन सब में उलझते रहिए, उलझे रहिए, ताकि आपको ये पता नहीं चले कि बीच में टमाटर 200 पार कर गया, गैस सिलेंडर 1100 पार कर गया, महंगाई बेरोजगारी का ये आलम है, Modi जी ने जो वादे किए उसका क्या हाल है, ये सब आप न पूछ सकें। आपके शहर को स्मार्ट सिटी बनाने के जो वादे किए गए थे उसमें स्मार्ट सिटी बना या नहीं, कुछ काम हुआ कि नहीं, वो आप भूल जाए। बुलेट ट्रेन जो चलनी थी वो चली कि नहीं, वो आप भूल जाएं। आपके गांव को अगर गोद लिया था किसी बीजेपी के सांसद नेता मंत्री ने, वो गोद लेकर पटक दिया, गोद लेकर छोड़ दिया, या गोद लिया नहीं, या गोद में लेकर दिल्ली आ गया है, वो गांव बुरे हाल में, वो सब आप सोचना समझना भूल जाइए। आपकी चेतना कुंद हो जाए और आप लगातार यही सोचते रहिए कि Modi जी कैसे नई नई बातें कर रहे हैं, न्यू इंडिया, और उसके बाद अब न्यू इंडिया में इंडिया से प्रॉब्लम। तो आज जैसे ये कहानी मुझे नहीं पता थी, भास्कर को पढ़ के पता चली। टाइमिंग, जैसे कुछ टाइमिंग अहम है इस देश में, वैसे 5 अगस्त अगर मुझे याद है शायद धारा 370 से जुड़ा भी और राम मंदिर से जुड़ा भी, 5 अगस्त अगर मुझे ठीक से तारीख याद है। अब ये तारीख आज भास्कर में छपी है, 18 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, 18 सितंबर 2023। तारीखों का क्या रिश्ता है ये भास्कर ने आज बताया और मैं ईमानदारी से कबूल करूंगा इसका मुझे अंदाजा नहीं था इस तारीख का। क्या 18 सितंबर को संसद का सत्र है, विशेष सत्र, जिस सत्र में क्या होना है किसी को नहीं पता। विपक्ष के नेता पूछ रहे हैं, चिट्ठी सोनिया गांधी ने लिखी है, सोनिया गांधी चिट्ठी लिखकर प्रधानमंत्री से पूछ रही है कि बताइए कि ये एजेंडा क्या है। विपक्ष को जानने का हक है कि आपने सत्र बुलाया और आज 6 तारीख है, 12 दिन बाद सत्र है, और आपने बताना जरूरी नहीं समझा कि सत्र किस लिए, तो उस सत्र किस लिए, इसको लेकर तमाम तरह के कयास चल रहे हैं। जैसे होता है ना, अंधों के बीच हाथी लग गया, मिल गया, तो कोई पूंछ पकड़ के उसका बता रहा है उसकी परिभाषा, कोई सूंड पकड़ कर बता रहा है, कोई पैर पकड़ कर बता रहा है, कोई और तरीके से बता रहा है। वही स्थिति है संसद के सत्र में क्या होगा नहीं पता। लेकिन इस तारीख का जो जिक्र किया इसी में है कि 18 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को 74 साल पहले संविधान सभा की बैठक में बहस हुई थी कि देश का नाम भारत हो या इंडिया। बहस हुई थी, लंबी बहस हुई थी। उस बहस में बहुत सारे लोग शामिल थे, डॉक्टर अंबेडकर से लेकर फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता एच बी कामत, कमलापति त्रिपाठी, सेठ गोविंद दास, बहुत सारे लोग। और उस बहस से फिर मैं कहूंगा जो उस बहस के कुछ लब्बो लुआब हैं उस पर एन के सिंह ने वीडियो में बात की, इसलिए नहीं जा रहा हूं। लेकिन एक तारीख हो 18 सितंबर दो, दो, उन्नीस सौ उनचास और दूसरी तारीख हो 18 सितंबर 2023 जो संसद का विशेष सत्र बुलाया गया। अब इसी में है कि आज से तेरहवें दिन संसद का विशेष सत्र, देश का नाम इंडिया की जगह भारत, इस पर बहस होगी। अब जरा सोचिए, क्या ये इतना जरूरी मुद्दा है?
और मैं बहुत बार अपने वीडियो में पहले भी जब ये आ, मेरे ख्याल से आ, कुछ दिन पहले, शायद एक डेढ़ महीने पहले भी जब ये विवाद हुआ था, तब भी मैंने कहा, और हर लोग, हर आदमी कह रहा है भाई Reserve Bank of India, Supreme Court of India, जितनी ऐसी संस्थाएं हैं, Election Commission of India, Prime Minister of India, President of India, Chief Justice of India, कहां कहां सब जगह तो इंडिया है। जितनी संस्थाएं हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, मेडिकल कॉलेज है, एलआईसी है, सब जगह इंडिया है, टीम इंडिया। और सरकार की सारी स्कीम जिस पर हम लोग बहुत बार एक डेढ़ महीने पहले भी बात कर चुके हैं, खेलो इंडिया से लेकर stand up India, skill India, this that, सब जगह। क्योंकि भारत का नाम हिंदी में भारत है, हमारे देश का नाम अंग्रेजी में इंडिया है। अब आप कहेंगे कि ये इंडिया जो है ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने दिया, औपनिवेशिक जो दास्ता है उसकी गुलामी का प्रतीक है, इसलिए इंडिया हटाए। ये आज अचानक हो रहा है क्यों? क्योंकि आपको इसमें उलझाए रखना चाहते हैं ये लोग, ये सत्ताधीश। इसलिए मैंने कहा ये एक दिमागी फितूर है कि आपको उलझा दें ताकि आप बाकी चीज ना सोच पाएं। इसलिए आपको उलझा दें कि गुलामी का प्रतीक है। आप दिमाग में सोचिए इंडिया शब्द गुलामी का प्रतीक है। इतने गाने, इतनी फिल्में, इतना कुछ, नोट पर भी इंडिया छपा है, हर जगह इंडिया। हम बोलते हैं वी इंडियन, हम इंडियन हैं, लेकिन आज इंडिया से प्रॉब्लम हो गई। तभी तो अभी मैं देख रहा हूं अधीर रंजन चौधरी का एक बयान है। अधीर रंजन चौधरी जो कांग्रेस नेता हैं लोकसभा में, उन्होंने बयान दिया है कि इंडिया से दिक्कत है तो राष्ट्रपति भवन को खाली कर दीजिए, साउथ ब्लॉक और नॉर्थ ब्लॉक गोले से उड़ा दीजिए। क्योंकि यह भी बात सही है कि अगर आप सिर्फ इस आधार पर कि ब्रिटिशर्स ने इंडिया नाम रखा, इस आधार पर इंडिया से आपको गुरेज और परहेज हो गया, तो जहां राष्ट्रपति रहती हैं, जहां से उनके आमंत्रण में छप कर गया है प्रेसिडेंट ऑफ भारत, वो जो इमारत है वो वाइसरॉय के लिए वो इमारत बनी थी 1910, 12, 15 के आसपास, जब कोलकाता से दिल्ली दरबार शिफ्ट हुआ था आज़ादी से 30, 32, 35 साल पहले, तो अंग्रेजों का बनाया हुआ है। लॉर्ड माउंटबेटन भी उसी में रहे थे, आखिरी लॉर्ड जो माउंटबेटन थे। तो फिर तो उस इमारत से पहले तो प्रेसिडेंट को बाहर हो जाना चाहिए। और तो और नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक, जहां प्राइम मिनिस्टर बैठते हैं, होम मिनिस्टर बैठते हैं, जहां से पूरी सरकार चलती है, अंग्रेजों के समय की बनाई हुई बिल्डिंग है। क्या मिटाना चाहते हो आप, क्या चाहते हो आप? और जिस लाल किले से प्रधानमंत्री Modi भाषण देते हैं वो तो मुगलों के जमाने का है, मुगलों की जो निशानियां तो मिटाना ही चाहते हैं। तो ये एक प्रवृत्ति है, इसको समझना आपको जरूरी है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि शातिर दिमाग लोग जो आपको अलग-अलग वक्त पर अलग-अलग चीजों में उलझाना चाहते हैं, उस उलझाव से बचिए। अब खबरें क्या आ रही है कि पहले भी अभी आसियान देशों का जो कुछ प्रधानमंत्री की तरफ से जो कुछ कागज पत्तर, जो पत्राचार था या कुछ था, उसमें भी कहीं जिक्र किया गया था प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत, ऐसा कहीं मैं मैंने खबर देखी। उसके बाद आ रहा है कि कांग्रेस ने भी कभी ऐसा किसी प्रस्ताव में कहा था, गोवा के किसी नेता ने। फिर आया कि मुलायम सिंह ने भी कभी कहा था कि विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया था, ऐसी खबर आ रही है कि 2004 में उन्होंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया था। तो मुलायम सिंह तो अखंड भारत की भी बात करते थे। मुलायम सिंह भारत, पाकिस्तान और जो बांग्लादेश है उसको लेकर भी उनकी थ्योरी थी, जो लोहिया की थ्योरी थी और लोहियावादियों की थ्योरी है। ठीक है, अलग अलग समय में अलग लोगों ने अलग ढंग से अपने ढंग से कोई व्याख्या की, लेकिन आज क्या आज के दौर की ये जरूरत है? क्या आज ये जरूरी सवाल है? आप जब चौक चौराहे पर इन बहसों में उलझे हैं तब आप सोच पा रहे हैं कि सरकार ऐसा क्यों कर रही है, क्यों कर रही है जब चुनाव चार महीने हैं? जब चुनाव चार महीने हैं, विपक्षी दलों ने, 28 दलों ने एक इंडिया नाम का मोर्चा बना लिया, तो आपको इंडिया नाम के मोर्चे से चिढ़ की वजह से इंडिया से चिढ़ हो गई। और प्रधानमंत्री Modi का वो भाषण जिसको मैं कई बार अपने वीडियो में दिखा चुका हूं, इंडिया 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 करके वो भाषण दे रहे हैं, इस वीडियो में भी इंसर्ट करता हूं यहां पे, सुनिए।
और हम कहना चाहते हैं, vote for India, vote for India. भाइयों बहनों, मैं बोलता हूं, आप पीछे बोलना वोट फॉर इंडिया बोलेंगे? आपको बोलना है वोट फॉर इंडिया, बोलेंगे? वंशवाद से मुक्ति के लिए, जरा पूरी ताकत से बोलिए, वंशवाद से मुक्ति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
भाई भतीजेवाद से मुक्ति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
भ्रष्टाचार से मुक्ति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
महंगाई से मुक्ति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
कुशासन से मुक्ति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
भारत की एकता के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
एक भारत श्रेष्ठ भारत के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
सुराज की राजनीति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
सुशासन की राजनीति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
विकास की राजनीति के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
देश की रक्षा के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
जन जन की सुरक्षा के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
रहने को मकान के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
खाने के लिए अन्न के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
बीमार की दवाई के लिए,
वोट फॉर इंडिया।
अब ये Modi जी भी इंडिया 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 करते रहते हैं, करते रहे हैं, सबने किया। अभी भी मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ही लिखा हुआ है और Twitter हैंडल पर बीजेपी फॉर इंडिया ही लिखा हुआ है, और जितनी सरकारी संस्थाओं संस्थाएं हैं उन सब में हिंदी में वैसे इंडिया लिखा होता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। हम सब लोग Supreme Court of India, Chief Justice of India ही कहते हैं। अब क्या कहेंगे? Chief justice of Bharat, Hindi में कहते हैं मुख्य न्यायाधीश, तो क्या अंग्रेजी में Chief Justice of India Bharat कहेंगे? क्या है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तो इलेक्शन कमीशन ऑफ भारत। और ये कहने से क्या हासिल होगा, क्यों नहीं ये सोचना चाहिए? क्या ये अगर इंडिया हटा देते हैं सब जगह से, हालांकि हटाना मुश्किल है, उसके लिए संविधान में संशोधन होगा, उसके लिए फिर टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए आपको राज्यसभा में, जो है नहीं Modi सरकार को, तो इसलिए होगा नहीं होगा ये आगे की बात है, संविधान विशेषज्ञों की अलग अलग राय है। लेकिन क्या ये जरूरी है क्या आपको यही चाहिए भारत के नागरिक के तौर पर? और ये इस वक्त सिर्फ इसलिए क्योंकि चुनाव के पहले फिर से एक बार कोई नेशनलिज्म, इंडिया वर्सेस भारत, कोई ऐसा मुद्दा जिसमें आप उलझ जाएं और वो सारे सवाल जो विपक्ष आपके सामने रखे या हम जैसे लोग जो सवाल उठाएं या जिन सवालों के घेरे में प्रधानमंत्री Modi की सरकार है, क्योंकि सरकार के पांच साल पूरा होने जा, पूरे होने जा रहे हैं अगले आठ महीने में, और क्योंकि सवा चार साल सरकार के हो गए, क्योंकि सरकार के दर्जनों पचासों वायदे सामने हैं जो नाकाम और विफल वायदे रहे, जो पूरे नहीं हुए, चाहे हर परिवार के सिर पर छत देने की बात हो, चाहे किसानों की आमदनी दोगुनी करने की बात हो, चाहे हर हवाई चप्पल वाला जहाज में चले उसकी बात हो, काले धन वगैरह की तो बात भूल ही जाए, महंगाई की बात हो। अभी हुआ ना कि गैस की कीमतें दो सौ रुपये कम कर दी गई, ग्यारह सौ तक ले गए, पाँच सौ से ग्यारह सौ, और उसके बाद दो सौ कम कर दिए। तो पहले जो कीमत यहां थी उसको यहां तक लाए और थोड़ा यहां कम कर दिए, आपसे वसूला हजारों करोड़, सब्सिडी कम किया, पैसे कमाए, सरकार ने खजाना भरा, उसका विस्तार से एक हिसाब किताब के हवाले से मैंने अभी पांच दिन सात दिन पहले बताया था। और उसमें से अब थोड़ा भाई दो सौ रुपये कम किया, इसका मतलब दो सौ रुपये कम कर सकते थे आप, और दो सौ रुपये कम कर सकते थे तो ये पहले भी कर सकते थे आप, फिर बढ़ाया क्यों? और दो सौ नहीं चार सौ भी कम कर सकते हैं आप, तो किया क्यों नहीं? क्या ये करना चाह रहे हैं? क्योंकि अभी चुनाव है, फिर एक शगुफा, तो दो सौ रुपये पहले कम किया। लेकिन ऐसी बहुत सारी चीजों से भी लग रहा है कि नहीं जनता नाराज है। अब जनता नाराज है और विपक्ष का जो मोर्चा है वो फिर नए मुद्दे लेकर जनता के बीच जाएगा। ग्यारह राज्यों के मुख्यमंत्री विपक्ष के उस मोर्चे में शामिल है, मतलब ग्यारह राज्यों में उनकी सरकार है, प्लस तीन दूसरी सरकारें, चाहे उड़ीसा हो, चाहे तेलंगाना हो, चाहे आंध्रा हो। तो इसलिए बीजेपी की बेचैनी है कि अब कैसे किसी और मुद्दे के जाल में फंसाओ, क्या जाल बिछाओ, मंदिर पूरा हो जाएगा। तो मंदिर का जो यूफोरिया है वो खत्म, कश्मीर में तीन सौ सत्तर का मामला खत्म, लोगों को जो मिलना था, जो भीतर से उनको लग रहा था कि तीन सौ सत्तर खत्म होने से पता नहीं उन्हें क्या हासिल होगा, कि आरा में जो चुनावी रैली में भी योगी जी वहां कह रहे थे कि कश्मीर में आप लोग जाकर जमीन खरीद सकते। मुझे नहीं पता कि आरा के लोग जो विधानसभा चुनाव में योगी के भाषण मैंने सुने थे बिहार चुनाव में, आप तीन साल हो गए शायद, तो कितने लोगों ने आरा के लोगों ने जाकर जमीन खरीद ली, या आप में से कितने लोगों ने जाकर जमीन खरीद ली कश्मीर में, लेकिन बताया गया तो दो तीन साल उस पर चल गया। अब ये नया मुद्दा, और इसके पहले वन नेशन वन इलेक्शन। अब वन नेशन वन इलेक्शन उसको प्रैक्टिकली लागू करने की सौ मुश्किलें पेचीदगियां हैं, जिस पर भी कई वीडियो हमारे चैनल पर आप देख सकते हैं, जिसमें एस वाई कुरैशी जो सीईसी थे उनका भी एक इंटरव्यू है। उसके लिए भी फिफ्टी परसेंट राज्यों की अनुशंसा भी चाहिए और उसके बाद पचास दो तिहाई बहुमत राज्यसभा में चाहिए, जो है नहीं।
और उसके बाद बहुत सारी और दूसरी पेचीदगियां, आठ संविधान संशोधन चाहिए करने होंगे वो सब। तो ये वक्त वक्त पर ये कोशिश होती है और इन सब के बीच ये विशेष सत्र। अब विशेष सत्र ऐसा है कि हम सब लोग अंदाजा लगा रहे हैं कि विशेष सत्र में ये होगा। विशेष सत्र में पहले आया कि वन नेशन वन इलेक्शन पे बात होगी। जिस दिन सत्र की खबर आई उसी दिन ये खबर है सूत्र के हवाले से। एक तो सूत्र बहुत प्लांटेड प्लांट करने वाला सूत्र सक्रिय होता है। पहले दिन चार घंटे, छह घंटे, दस घंटे ब्रेकिंग न्यूज चला सूत्रों के हवाले से कि विशेष सत्र में वन नेशन वन इलेक्शन का बिल आएगा, जो हो नहीं सकता, प्रैक्टिकली नहीं हो सकता। अब कमेटी बन गई, कमेटी में congress की कोई नुमाइंदगी नहीं है, एक को रखा, अधीर रंजन चौधरी बाहर हो गए कि इसमें राज्यसभा में जो लीडर ऑफ अपोजिशन है उनको भी होना चाहिए। और ऐसे भी भाई आठ लोगों की कमेटी है, कोई संतुलन तो हो। Amit Shah उसमें ड्राइविंग सीट पर होंगे, कहने को पूर्व राष्ट्रपति कोविंद हैं, बाकी और सरकार समर्थक लोग हैं, चाहे एन के पी साल्वे हो, चाहे एन के सिंह हो, चाहे और लोग, चाहे सुभाष कश्यप हो, एक रिटायर्ड अधिकारी सीवीसी है। तो क्या हो रहा है देश में? इसलिए मैंने कहा कि शातिर दिमाग सत्ता आपकी चेतना को कुंद करके मीडिया की भागीदारी के साथ, मीडिया की भागीदारी इसलिए कह रहा हूं कि लगातार जो बहस हो रही है चैनलों पर कल सुबह से, यही पूछा जा रहा है विपक्ष के नेता, भाई आपको इंडिया से इतनी मोहब्बत क्यों है, भाई आपको भारत से दिक्कत क्यों है, आप क्यों भारत के नाम पर एतराज कर रहे हैं? हर एंकर हर चैनल पर यही पूछ रहा है। कौन कह रहा है कि भारत के नाम पर एतराज है? भाई हम भारत के लोग हैं, भारत हमारा मुल्क है, भारत हमारी मिट्टी है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी है, भारत माता है, लेकिन इसी भारत का नाम इंडिया भी है। हम पूछ रहे हैं आपको इंडिया से क्या दिक्कत है, क्यों आप चाहते हो कि अचानक प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, क्या उससे हासिल है? सबसे बड़ी बात, कोई चीज अगर करते हैं, कोई फैसला करते हैं, तो उस फैसले का एनालिसिस, आउटकम हासिल तो तय करेंगे ना हम, या जानना चाहेंगे टेक अवे क्या है, इस फैसले से हमें क्या हासिल हो रहा है। हम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को prime minister of president of Bharat कहें, प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत कहें, सबका नाम बदल दें, सब जगह से इंडिया, जितनी जगह से इंडिया हटा दें। हालांकि ये दिक्कत है कि इंडिया टुडे क्या करेगा, इंडिया टीवी क्या करेगा, और इंडिया के नाम से इतने संस्थान हैं, चैनल हैं, वो सब क्या करेंगे। लेकिन मान लीजिए सब इंडिया टुडे ने अपना नाम भारत टुडे रख लिया, जो होगा नहीं उसके लिए लाइसेंसिंग इशू है। लेकिन जहां भारत सरकार ने बहुत जगह मिटा दिया, मान लीजिए जैसे पासपोर्ट पर लिखा हुआ रिपब्लिक ऑफ इंडिया, भारत गणराज्य हिंदी में होता है, आपके इनकम टैक्स के कागज पे लिखा होगा, आपके उसमें जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसमें लिखा हुआ है, जितने सरकारी कागज हैं आधार से लेकर सब जगह लिखा हुआ, मान लीजिए सब जगह मिटा दिया। अब एक सवाल है, ये सब करने के बाद हासिल क्या है? जो मैंने कहा किसी चीज का टेक अवे होता है, हासिल क्या है? जरा एक नागरिक के तौर पर ठंडे दिमाग से सोचिए कि आपके पास जितने कागज हैं सब जगह से इंडिया हट गया, सब जगह भारत हो गया। अब आप सोचिए कि आपको इससे क्या मिला। क्या आपकी आने वाली पीढ़ियों के लिए रोजगार के अवसर गारंटी मिल गई उसकी? क्या आपके बच्चों की कोई मुश्किल स्कॉलरशिप उससे आ गई? क्या आपके घर में आटा, दाल, चावल, गैस जो आता है, क्या उसकी कीमत कुछ कंट्रोल हो गई? क्या बाइक से या कार से जो चलते हैं, जो पेट्रोल की कीमत सौ के आसपास है और जो कीमतें बढ़ी है बीते नौ सालों में, जो कीमतें चौंतीस पैंतीस रुपये डीजल पेट्रोल के वादे बाबा रामदेव घूम घूम कर चैनलों में किया करते थे और प्रधानमंत्री Modi तब मुख्यमंत्री जब थे अपने भाषणों में कहते थे कीमत बढ़ी, कीमत बढ़ी, नाटकीय अंदाज में जो किया करते थे अपने भाषणों में, और काला धन आएगा हर आदमी को पंद्रह लाख हर गरीब की जेब में ऐसे ही पहुंच जाएगा। क्या ये सब हो गया या हो जाएगा? क्या आपके घर में सिलेंडर जो अब नौ सौ किया गया है सरकार की तरफ से छह सौ में आने लगेगा? सरसों का तेल क्या सस्ता हो जाएगा? क्या आपकी बाकी जो दिनचर्या में जो महंगाई से जिससे प्रभावित होते हैं या बेरोजगारी नौकरियां अगर छूटी है तो क्या वो आप, आपका इशू एड्रेस हो जाएगा इससे कि भारत का नाम हम इंडिया खत्म करते हैं, सिर्फ भारत हो गया? क्या मतलब है? क्यों नहीं हमारा आपका काम है कि हम इस पर सोचें? हम चूंकि नहीं सोचते हैं और आप एक नागरिक के तौर पर चूंकि नहीं सोचते हैं, इसलिए सरकारें निश्चिंत हैं। Modi जी को, शाह जी को, नड्डा जी को लगता है कि इनको उलझा दो देश के लोगों को, और इनको उलझा दो ऐसे मुद्दे में कि अगर बाईस करोड़ वोटर हैं बीजेपी के, तो ये मान के चलते हैं कि मान लो जो हमारे समर्थक हैं वो जैसे हमने ये मुद्दा राग छेड़ा बस वो सब आ जाएंगे भारत के लिए, भारत ही रहना चाहिए, इंडिया नहीं होना चाहिए। तो उन्हें लगता है कि उसके बाद देश उलझ गया, इंडिया वर्सेस भारत हो गया। दोनों हमारा देश, दोनों हमारे देश का नाम, दोनों के समर्थन या विरोध में जो लोग हैं दोनों इस देश के नागरिक, लेकिन उलझ गए। अब किसी चौक चौराहे पे, किसी चाय की दुकान पे बैठे होंगे, पांच आदमी कहेगा नहीं जी ये तो गलत बात है, ये बिल्कुल भारत होना चाहिए, इंडिया क्यों होना चाहिए, ये तो अंग्रेज दे गया, गुलामी का प्रतीक है। दूसरा आदमी कहेगा नहीं जी दोनों होना चाहिए, क्या दिक्कत है भाई, इंडिया में भी क्या दिक्कत है। एक घंटे वहां जीरा करते रहिए, बहस करते रहिए। यही वो चाहते हैं कि आप यही बहस करें अगले कम से कम आठ महीने तक, और जब ये बहस करेंगे तब जो इंडिया मोर्चा है या विपक्षी दल हैं या हम जैसे लोग हैं, वो सरकार की नीतियों की नाकामी या सरकार ने जो वादे किए जो पूरे नहीं हुए, या सरकार जो हिंदू मुसलमान करके आपको उलझा के रख, रखना चाहती है, या सरकार ने जो इतना बड़ा गुब्बारा फुलाया है, फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी तो हो जानी चाहिए थी अब तक, वो टारगेट पूरा हो जाना चाहिए था, हुआ क्या? अब कह दिया गया टॉप थ्री इकोनॉमी में भारत होगी, एक बार Modi जी को लाई। इन सब पर बात ना हो, उन मुद्दों पर बात ना हो जो मुद्दे आपकी जिंदगी को, रोजमर्रा की जिंदगी को प्रभावित करते हैं। इसलिए अब यह नया मुद्दा, हालांकि यकीन मानिए इससे अभी चार महीने नहीं चलेंगे, चार महीने विधानसभा चुनाव, आठ महीने लोकसभा चुनाव, अभी बीच में बहुत कुछ आना है, कुछ सतपाल मलिक दे देते हैं, अभी बहुत कुछ ऐसा आना है कि दस दिन बीस दिन देखेंगे कि पंद्रह दिन चला ये, चलो इंडिया वर्सेस भारत, बीस दिन चला, पच्चीस दिन चला, एक महीना चला, एक महीना इस डिस्कोर्स में सब लोग उलझ गए, सब लोग बहस कर रहे हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में बहस हो रही है, पांच लोगों में झगड़ा हो रहा है, रिश्तेदार में झगड़ा हो रहा है। जब ये लगे कि नहीं अब ये ठंडा पड़ रहा है, अब कुछ नया लाओ शिगुफा, तो फिर नया शिगुफा भी आएगा। तो इसका मतलब अगले आठ महीनों के लिए आठ शिगुफे भारत सरकार की तरफ से तैयार होंगे। भारत सरकार मतलब Modi जी की तरफ से, उनकी पूरी मशीनरी की तरफ से। हर समय एक नए शिगुफे में देश को फंसाओ, उसी शिगुफे के इर्द गिर्द बहस कराओ, झगड़े कराओ, चैनलों पर विपक्ष के नेताओं को बुलाओ, एंकर लोग सारे एकदम भारतवासी हो जाएं, जैसे इंडियन होना भारतीय होना के खिलाफ हो जाए। जो कहे कि मैं इंडियन हूं, I am an Indian, वो मैं भारतीय हूं के खिलाफ हो जाए। और उसके बाद इंडियन और भारतीय को चैनलों पर लड़ाओ, और उस लड़ाने में आपको अपना पक्ष चुनना पड़े, यार मैं भारतीय हूं कि मैं इंडियन हूं। और इस द्वंद्व और पक्ष में आप वो जरूरी मुद्दे भूल जाएं जो सरकार चाहती है, जो Modi जी चाहते हैं कि आप भूले रहें, उसकी जद में आप ना आए, वो आपके जहन को कहीं प्रभावित ना करें। अभी देख रहा हूं नरोत्तम मिश्रा का एक बयान है जिसमें उन्होंने कहा जो पार्टी इटालियन संस्कृति की है वो ऐसी बात कर रही है। जो लोग भी बात कर, भाई इटालियन संस्कृति, सोनिया गांधी इटली की जरूर है, लेकिन सोनिया गांधी के कितने दशक हो गए भारत में, बेटा पचास साल का हो गया, सोनिया गांधी के पति राजीव गांधी की शहादत हुई है इस देश में, सोनिया गांधी के सास इंदिरा गांधी की प्रधानमंत्री रहते शहादत हुई है। सोनिया गांधी ने दो हज़ार चार में उनके पास मौका था, वो चाहती तो प्राइम मिनिस्टर बन जाती, लेकिन चूंकि आपको टारगेट करना है कहीं न कहीं, इसलिए हर समय आपको किसी को एक मोहरा चाहिए। तो अब इससे इटालियन का क्या मतलब है? और इंडिया नाम क्या सोनिया गांधी ने भारत का रखा था, या उस संविधान सभा में बहस के बाद यह तय हुआ था जिसमें अंबेडकर भी थे, जिसमें और तमाम लोग थे, और आखिर में बहुमत से तय हुआ इंडिया that is Bharat. तो क्यों हटाना चाहते हैं और क्यों मिटाना चाहते हैं दरअसल, और उसके बाद क्यों उलझाना चाहते हैं, यह बड़ा सवाल है। इसलिए आज मैं देख रहा हूं बहुत जगह जो संघ प्रमुख हैं उनका भी बयान है। अब ये Arvind Kejriwal ने सही कहा कि कल को अगर हम इंडिया अलायंस ने अपना नाम भारत रख लिया तो क्या आप भारत का भी नाम बदल देंगे, सिर्फ इसलिए कि आपको एलर्जी हो गया? क्योंकि आप पहली बार प्रधानमंत्री Modi कुछ दिन पहले बोल ही चुके थे इंडियन मुजाहिदीन में भी इंडिया है, पीएफआई में भी इंडिया है, ये सब तो कह चुके। ईस्ट इंडिया कंपनी में भी इंडिया है। अरे भैया तो हमारे नोट पर भी इंडिया है, प्राइम मिनिस्टर के पद के बाद भी लिखा हुआ prime minister of India, president of India, constitution of India, कितनी बार ये सब दोहराएं, सब जगह लिखा हुआ है। क्या मतलब है किसी को किसी आतंकवादी संगठन को या किसी को जोड़ने से, क्योंकि आपको प्रॉब्लम हो गई इंडिया से। तो ये ये सरकार है दोस्त, ये समझना बहुत आसान है, बशर्ते कि अपने दिमाग को अप्लाई करें।
और ये दौर दौर ऐसा है जब वो चाहते हैं कि आप दिमाग से कुंद हो जाएं, आपकी चेतना शून्य हो जाए, आपकी चेतना पर भक्ति का लेप ऐसा चढ़ जाए कि आपको वही दिखे जो वो दिखाना चाहते हैं, आप वही सोचें जो वो चाहते हैं कि आपसे सोचवाना, आप उन्हीं बहसों में उलझें जिस बहस का मुद्दा, एजेंडा Modi जी और उनकी पूरी मशीनरी तय करती है। उन बहसों में उलझेंगे तभी उन मुद्दों की तरफ से ध्यान आपका भटकेगा। जो मुद्दे अगर आपके जहन में आने लगे तो आपके दिमाग में हजारों सवाल उगेंगे, और जब आपके दिमाग में सवाल उगेंगे तो सरकार के लिए परेशानी होगी। और हम जैसे लोगों का यही काम है कि दिमाग में सवाल को उगने दीजिए, और ऐसे सवाल जब आप सरकार से पूछेंगे, उन सवालों का जवाब चाहेंगे, तभी सरकार को चिंता होगी। और जब वो सवाल उठते हैं तभी ये गैस का सिलेंडर ग्यारह सौ का नौ सौ में होता है, इसको भी समझने की जरूरत है, वरना ग्यारह सौ का तेरह सौ होना चाहिए था। लेकिन उस चिंता में ही उन्होंने दो सौ कम किया। लेकिन अब फिर ये नया एक शिगुफा है, तो देखते हैं शिगुफे में क्या होता है। आज congress की तरफ से, सोनिया गांधी की तरफ से सवाल पूछा गया है कि प्रधानमंत्री Modi और उनकी सरकार एजेंडा बताए कि स्पेशल सत्र में क्या होना है। हम भी इंतजार करेंगे कि सत्र में क्या होता है, और हमारी आपकी बातचीत जारी रहेगी। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं। दिमाग और चेतना का इस्तेमाल कीजिए, इस वक्त के लिए सबसे ज़रूरी यही है। नमस्कार।